Hello everyone, I am Dr. Madhukar Trivedi. I am consultant neurologist at Manipal Hospitals, Ghaziabad. Today we'll be discussing about epilepsy. First of all हमें तो ये समझना है कि epilepsy है क्या, what is epilepsy. Epilepsy जो होता है वो ब्रेन में एबनॉर्मल इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी या एबनॉर्मल हाइपर एक्टिव डिस्चार्जेस की वजह से होने वाली बॉडी में एक्टिविटी को बोलते हैं। अगर हम India में देखें तो करीब अराउंड एक करोड़ लोग epilepsy से सफ़र कर रहे हैं। ये एक मेजर प्रॉब्लम है और इसके बारे में अवेयरनेस काफ़ी ज़रूरी है। Epilepsy यूजुअली यंग लोगों में देखी जाती है, बट काफ़ी सारे पेशेंट्स में हम देखते हैं कि epilepsy जो है ओल्ड एज या मिडिल एज में भी आ सकती है। Epilepsy को हम अलग-अलग नाम से जानते हैं, जैसे दौरे की बीमारी, मिर्गी, अपस्मार, सीजर्स, ये सभी नाम epilepsy के लिए इंटरचेंजेबली यूज़ किए जाते हैं। अब हम बात करेंगे epilepsy के टाइप्स के बारे में। Epilepsy के दो मेन टाइप्स हैं, focal epilepsy और generalized epilepsy. Focal epilepsy में नॉर्मली हम देखते हैं कि व्यक्ति जो है कॉन्शियस रहता है, पर उसके हाथों में, पैरों में, शरीर के एक हिस्से में अचानक से जर्किंग शुरू हो जाती है। कभी-कभी हम देखते हैं कि शरीर के एक हिस्से में झुंझुनाहट या सूनापन भी हो सकता है। कुछ लोगों में यह epilepsy सिर्फ abnormal sense of smell, abnormal sounds जैसे अलग-अलग तरीके के साउंड्स सुनना या एबनॉर्मल बॉडीली सेंसेशंस के रूप में भी आ सकती है। अगर हम generalized epilepsy की बात करें तो generalized epilepsy और focal epilepsy में मेन डिफरेंस ये है कि generalized epilepsy में पेशेंट बेहोश हो जाता है। बेहोश होने के साथ-साथ उसकी पूरी बॉडी में जर्किंग शुरू हो जाती है, दोनों हाथ पैर हिलने लग जाते हैं। हो सकता है कि अगर वो व्यक्ति खड़ा है या चल रहा है तो वो गिर जाए, उसके हाथों पैरों में तेज़ जर्किंग होने लगे और साथ में इसमें टंग बाइट और यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस भी हो सकता है। कुछ लोगों में हम स्पेशल टाइप्स की epilepsy भी देखते हैं, जिसमें से एक है एब्सेंस epilepsy, जो कि यंग पेशेंट्स में काफ़ी कॉमनली देखी जाती है, स्पेशली बच्चों में, स्कूल गोइंग चिल्ड्रंस में। एब्सेंस epilepsy में होता है कि बच्चा कुछ सेकंड के लिए किसी एक तरफ घूरने लग जाता है, या तो आसमान की तरफ देखने लग जाएगा या सामने आपसे बातचीत करते करते वो अचानक से स्टेयर करने लग जाएगा और अनअवेयर हो जाएगा। स्पेशल टाइप का epilepsy जो है एब्सेंस epilepsy है। एब्सेंस epilepsy को समझना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि ये यूजुअली हम यंग स्कूल गोइंग बच्चों में देखते हैं। इसमें होता यह है कि बच्चा स्कूल में बैठे-बैठे या घर में अचानक से अनअवेयर हो जाता है, बैठे-बैठे ही वो एक तरफ घूरने लग जाता है। हो सकता है इंटरमिटेंटली वो आई ब्लिंक कर रहा हो और उस दौरान वो अनरिस्पॉन्सिव होता है। ये यूजुअली कुछ सेकंड्स के लिए होता है और फिर बच्चा अपने आप नॉर्मल एक्टिविटीज़ अपनी रिज्यूम करने लग जाता है। साधारणतः क्या होता है कि इस epilepsy को हम पहचान नहीं पाते हैं क्योंकि स्कूल टीचर्स या इवन पेरेंट्स समझते हैं कि हमारा बच्चा या तो एब्सेंट माइंडेड है या पढ़ाई में पूरी तरह से ध्यान नहीं दे रहा और उसे हम फिर डांटने लगते हैं। तो अगर आपके आस पड़ोस में या आपके फैमिली में किसी को इस तरीके के सिम्टम्स हैं तो डेफिनेटली डॉक्टर से कंसल्ट करके इसको आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है। चौथा जो है कि इसका इंपॉर्टेंट स्पेशल टाइप है epilepsy का, वो है एटोनिक epilepsy. इसमें नॉर्मली तो हम देखते हैं कि epilepsy या सीजर्स में आदमी के हाथों पैरों में जर्किंग हो रही होती है, बट एटोनिक epilepsy में होता यह है कि व्यक्ति जो है अचानक से गिर जाता है, उसकी बॉडी लूज पड़ जाती है। जर्किंग होने के बजाय बॉडी अचानक से लूज पड़ जाती है और हो सकता है वो कुछ देर के लिए बेहोश भी हो जाए। अगले इस सेक्शन में हम बात करेंगे epilepsy के कारणों के बारे में, रीजंस ऑफ epilepsy या कॉजेस ऑफ epilepsy. Epilepsy के कारणों की अगर हम बात करें तो epilepsy जो है ब्रेन के कुछ डिसऑर्डर्स की वजह से, जैसे ब्रेन में किसी तरीके के गांठ, ब्रेन में इन्फेक्शंस, इनकी वजह से हो सकता है। अगला कारण जो है हमारे ब्लड की मेटाबॉलिक एबनॉर्मलिटीज़ हैं, यानी कि ब्लड में होने वाले केमिकल फ्लक्चुएशंस की वजह से ये भी हमारे ब्रेन में एपिलेप्टिक अटैक कर सकते हैं। काफ़ी सारे में लोगों में हम देखते हैं कि ये एक इनहेरेंट टेंडेंसी होती है, ब्रेन के अंदर कोई मेजर बीमारी नहीं होती है, बट व्यक्ति में एक इनहेरेंट टेंडेंसी होती है, उसके ब्रेन की नर्व्स में एक इनहेरेंट टेंडेंसी होती है जर्किंग प्रोड्यूस करने की। इसमें से कुछ परसेंटेज लोगों में हम देखते हैं कि एक जेनेटिक टेंडेंसी होती है, यानी कि अगर आपके फैमिली मेम्बर्स, स्पेशली आपके पेरेंट्स में अगर किसी को epilepsy की बीमारी है तो बच्चों में epilepsy की बीमारी होने की टेंडेंसी कुछ हद तक बढ़ जाती है। अब हम बात करेंगे कि epilepsy को मैनेज करेंगे, how to manage epilepsy. Epilepsy manage करने में सबसे पहले तो चीज़ हमें यह समझनी है कि अगर आपके सामने किसी को एपिलेप्टिक अटैक या दौरा आ रहा है तो उस समय क्या करें। नॉर्मली हम देखते हैं कि जब भी एपिलेप्टिक दौरा आता है तो लोग आ, आ, उस पेशेंट को या व्यक्ति को किसी तरीके की कोई, कोई चीज़ सुंघाने लग जाते हैं, उसके हाथ में कोई चीज़ पकड़ाने लग जाते हैं, जैसे लोहे की वस्तु, या मुंह में कभी-कभी हम कपड़ा ठूंसने लगते हैं। हमें ये समझना है कि ये चीज़ हमें बिल्कुल भी नहीं करनी है। यदि किसी भी व्यक्ति को एपिलेप्टिक अटैक आता है तो सबसे पहली चीज़ जो ध्यान रखनी है वो हमें ये देखना है कि उस व्यक्ति को चोट ना लगे। फॉर एग्जाम्पल अगर व्यक्ति जो है ज़मीन पर है तो उसको वहीं रहने दें, उसके सर के नीचे अपना हाथ रख दें, या अगर तकिया अवेलेबल हो तो एक कुशन रख सकते हैं ताकि उसे किसी तरीके की चोट ना लगे। उसे बहुत ज़ोर से पकड़ने की, होल्ड करने की ज़रूरत नहीं है, बट हाँ ये ध्यान रखना है कि उसे किसी तरीके की चोट ना लगे। उसके मुंह में किसी भी तरीके की कोई चीज़, हम किसी भी तरीके का कपड़ा या कोई और चीज़ रखने की कोशिश ना करें, इससे चोकिंग हो सकती है। हमें करना यह है कि उससे थोड़ा सा होल्ड करें, उसके सर को थोड़ा सा कुशन दें, गर्दन को एक तरफ घुमा दें ताकि मुंह से निकलने वाला झाग जो है बाहर निकल कर आ जाए। मैक्सिमम केसेस में हम देखते हैं कि epilepsy एक से दो मिनट में अपने आप शांत हो जाती है। इस दौरान आप तैयारी कर लें कि पेशेंट को जल्द से जल्द Hospital कैसे ले जाया जाए। दूसरी चीज़, अगर आपके या आपके आस पड़ोस में किसी को epilepsy की बीमारी है या दौरे आते हैं या जो हमने टाइप्स की बात की epilepsy के बारे में, इस तरीके के कोई लक्षण या सिम्टम्स हैं तो जल्द से जल्द अपने न्यूरोलॉजिस्ट को कंसल्ट करें, क्योंकि सबसे पहले तो हमें इसे डायग्नोस करना है कि ये epilepsy है भी या नहीं, और अगर epilepsy है भी तो आजकल काफ़ी नई तरीके की दवाइयाँ अवेलेबल हैं जिससे हम epilepsy को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। धन्यवाद।